क्या आप लोगों ने अजीत का नाम सुना है? ये एक made in India processor था जो बनाया था यहाँ पे आईआईटी बॉम्बे की तरफ से, और ये processor काफी इंटरेस्टिंग था, काफी अच्छा था। इसके बाद ही बात करता हूं, आप लोगों ने shakti processor का नाम सुना है, इसे बनाया गया था आईआईटी मद्रास ने। लेकिन बात यहाँ पे कि इस टाइप के processor तो यहाँ पे बन रहे थे, लेकिन कभी आपको मार्केट के अंदर देखने को नहीं मिले। और यहाँ पे एक सवाल आता है, हम लोग यहाँ पे बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस वगैरह में Processors वगैरह बना लेते हैं, लेकिन क्या वो कभी कंज्यूमर तक, हम आम जनता तक क्यों नहीं आ पाते? या क्या कभी फ्यूचर में India वाले खुद का processor बना सकते हैं, नहीं बना सकते? ये सवाल अगर आपके दिमाग में भी आता है तो शायद इस सवाल को आज हम इस वीडियो के अंदर सॉल्व करने वाले हैं। वीडियो पसंद है लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। सबसे पहले बात कर सकता हूं मैं आपको कि India में ऑलरेडी processor बन चुका, और आप सोचते हैं कि made in India processor नहीं बन सकता, तो वो बन चुके हैं। और खुद India का पहला processor था अनुपमा, जो कि यहाँ पे डीआरडीओ ने बनाया था। यस, यहाँ तक कि ये जो स्पेशल processor बनाए जाते हैं डिफेंस में, यहाँ तक कि इसरो ने भी processor बनाए अपने स्पेस प्रोग्राम के लिए। ये आम जनता के लिए नहीं होते, गवर्नमेंट अपनी खुद के लिए बनाती है इस टाइप की चीजें, ताकि बाहर से कोई भी चीज ना हमें लेनी पड़े, किसी दूसरे देश के ऊपर निर्भर ना रहना पड़े, यानी कि आत्मनिर्भर बने, खुद अपनी चीज बनाए जिससे सेफ रहेगी, सिक्योर रहेगी, और इसलिए इन सब चीजों का यहाँ पे यूज किया जाता है। लेकिन वही बात आती है नॉर्मल जनता की, जब भी हम यहाँ पे कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं तो या तो उसके अंदर आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का processor देखने को मिल रहा है या फिर मीडियाटेक देखने को मिल रहा है। और हम सबको पता है ये processor India में नहीं बनते, सब processor बाहर से आते हैं। कुछ चाइना में बन रहे हैं, कुछ आपको ताइवान से देखने को मिल रहे हैं, कुछ कोरिया से आ रहे हैं Samsung के। इस तरीके से कहानी यहाँ पे चल रही है। अब बात है कि यहाँ पे जो सबसे पहला processor जो सबसे ज्यादा नजदीक आ पाया था वो था यहाँ पे shakti processor. और shakti processor पहला ऐसा था जो एसओसी बन रही थी और लग रहा था कि एक प्रॉपर रिप्लेसमेंट यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा आपकी क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का, जो कि काफी अच्छी चीज थी इधर, क्योंकि इसके अंदर वैसा ही रिस्क वाला आर्किटेक्चर था, एसओसी थी, सिस्टम ऑन ए चिप था और सब कुछ वैसा ही था। ये चीज काफी ज्यादा प्रॉमिसिंग थी। लेकिन क्या आप लोग को मालूम है ये चीज अपनी अलग जगह यहाँ पे क्यों नहीं बना पाई? पीछे का रीजन यहाँ पे ये है कि यहाँ पे जो shakti processor था वो बनाया गया था रिसर्च के लिए, जो कि आईआईटी मद्रास के अंदर था। और जब भी किसी processor को मेन स्ट्रीम लाना होता है तो सरकार या गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस ये सब नहीं ला सकते। ये लोग अपनी रिसर्च के लिए, अपने पर्सनल काम के लिए लोग चीजें डेवलप करते हैं। आम जनता तक कोई चीज लानी है तो उस चीज को लाने का सबसे आसान तरीका है कोई कंपनी बनाओ और वो कंपनी India के लिए प्रोडक्ट्स डेवलप करे। अब दो चीजें होती है, अगर आप एक गवर्नमेंट कंपनी बना सकते हो जैसे बीएसएनएल वगैरह थी जो India में एक मोबाइल फोन टेलीफोन्स को लेके आई, या फिर एक प्राइवेट प्लेयर को लेके आओ जो कि यहाँ पे processor वगैरह बनाकर बेचेगा और उससे वो पैसा बनाएगा और उससे गवर्नमेंट टैक्स वगैरह से यहाँ पे पैसा बना सकती है। और यही सिंपल सी चीज है। लेकिन यहाँ पे देखा जाए तो मार्केट में अलग ही मोनोपोली चल चुकी है। क्वालकॉम, मीडियाटेक, Samsung सब लोग अपने अपने हिसाब से अपने अपने Processors को यहाँ पे डेवलप कर रहे हैं।
लेकिन अंदर की बात यहाँ पे है कि India में अभी भी Processors नहीं बनते और बात की जाए तो अभी भी सारे Processors को अलग-अलग जगहों से इंपोर्ट करके लाना पड़ता है। और one of the key reason है कि India में Fabrication या प्रोडक्शन जो होता है Processors का वो अभी नहीं होता है। इसके पीछे का रीजन है कि इतनी भी बड़ी-बड़ी कंपनीज है उन्होंने बाहर दूसरे देशों में ऑलरेडी काफी ज्यादा इन्वेस्टमेंट कर रखी है, इसलिए एक जगह चीज पर बनाना और वहां से हर जगह उसे ले जाना उनके लिए वो चीज यहाँ सस्ती पड़ती है, इसलिए ये एक कारण है। हालांकि बात की जाए तो इस चीज़ से निपटने के लिए गवर्नमेंट ने भी अलग-अलग चीज़ें करी थी, थोड़ा प्रमोट करने की कोशिश करी थी कि India में भी Processors वगैरह बने और इस चीज़ को थोड़ा बेनिफिशियल बनाने की कोशिश करी थी, लेकिन फिर भी ये चीज़ इतना ज़्यादा अट्रैक्ट कर नहीं पाई। अब इसके पीछे के काफ़ी सारे रीज़न है। सबसे पहले तो जियोपॉलिटिकल रीज़न तो अलग ही है, मतलब कि क्या आप लोगों को मालूम है कि majority design, patents, intellectual property, IPs, ये सारी चीज़ें अभी भी यूएस बेस्ड कंपनीज के पास हैं और ये सब यूएस के पास है डिजाइनिंग वाला काम। इसके साथ ही जो लिथोग्राफिक मशीन्स होती है जिनका एग्जैक्टली में यूज किया जाता है Processors बनाने के लिए वो नीदरलैंड्स में होती है। इसके साथ ही जापान में सिलिकॉन वेफर्स वगैरह बनते हैं। और फाइनली दुनिया का जो सबसे ज्यादा Fabrication होता है Processors का वो यहाँ पे ताइवान के अंदर होता है। और बात की जाए तो इस सब केस के अंदर यहाँ पे जो चाइना है वो दुनिया का सबसे बड़ा चिप का कंज्यूमर है, यानी कि सबसे ज्यादा चिप्स दुनिया की लगभग 60% चिप्स आज के समय में चाइना वहां से खरीदता है। और ये एक काफी बड़ी चीज है, जब सारी चीजें अलग-अलग देशों के पास है तो वहां पे अपनी एक अलग जगह बना पाना थोड़ा मुश्किल। मतलब मैं चाइना का ही एग्जांपल ले सकता हूं। चाइना सबसे बड़ा कंज्यूमर और चाइना चाहता था कि किस तरीके से वो अपनी मोनोपोली यहाँ पे बना ले, इसलिए छोटी मोटी चिप्स को मैन्युफैक्चर करना ये तो यहाँ पे उन्होंने थोड़ा शुरू कर दिया था। लेकिन जैसी एडवांस लेवल की चिप्स आती है चाइना जैसी कंट्री भी कर नहीं पाई। इवन क्या आप लोगों को मालूम है कुछ साल पहले चाइना ने पूरी कोशिश करी थी कुछ यूएस बेस्ड कंपनीज को खरीदने की, ताकि उनकी टेक्नोलॉजी लेके वो चाइना के अंदर लाएं और चाइना वाले अपना खुद का processor बनाएं। लेकिन इसके ऊपर काफी ज्यादा हंगामा हुआ था और उसके बाद चाइना इसको सब नहीं खरीद पाया था क्योंकि यूएस वालों ने इस टाइप की डीलिंग करने की इजाजत यहाँ पे नहीं दी थी। उसके बाद 2019 में जैसे चाइना ने बोला था, हुआवे ने खुद, कि यहाँ पे वो अपने खुद के 5G Processors निकालने वाले हैं और उसको वो चाइना के अंदर ही बनाएंगे। उसके बाद क्या हुआ था, 2019 में चाइना के ऊपर ट्रेड बैन लग गया था क्योंकि घुमा फिरा के वो चाइना के अंदर तो बना लेंगे लेकिन जो टेक्नोलॉजी यहाँ पे यूज करने वाले हैं उसके ऊपर यूएसए का कब्जा, और यूएसए के ऊपर जो ट्रेड बैन लगाया तो यूएस की जो टेक्नोलॉजी है कंपनीज की वो चाइना में हुआवे उसको यूज नहीं कर सकता। और ये चीज अभी भी यहाँ पे चल रही है। तो हाँ, इस टाइप की काफी चीजें यहाँ पे चलती है। जब दुनिया में बहुत सारे बड़े-बड़े देश हैं, सब लोग अपनी अपनी जगह बना रहे हैं, तो वहां पे अगर India में अगर खुद का processor बनाए और खुद की Fabrication करनी है तो काफी ज्यादा डिफिकल्टी हो जाएगी। एक चीज तो ये यहाँ पे की जा सकती है कि यहाँ पे स्क्रैच से सारी चीजें बनाई जाएं, किसी दूसरे देश के ऊपर निर्भर ना रहना पड़े और खुद सारी चीजें बनाओ। इस टाइप की चीजें हो सकती है, नामुमकिन नहीं है, लेकिन होने में टाइम लगेगा और होंगी भी तो लगता नहीं कंज्यूमर्स तक यहाँ पे अपील कर पाएंगी। इसकी जगह India में जो चीज यहाँ पे पॉसिबल हो सकती है वो हो सकती है असेंबलिंग, पैकेजिंग, टेस्टिंग, ये सब चीज़ें अगर India में होने लगे, खास तौर पे चिप्स की, वो यहाँ पे काफ़ी है। और इन सब चीज़ों के अंदर एक मैन्युफैक्चरिंग हब यहाँ पे क्रिएट हो सकता है, यानी कि कंपोनेंट्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा अलग-अलग देशों से आ रहे हैं और मेजोरिटी कंपोनेंट्स अगर India में बनने लगे और कुछ लिमिटेड चीज़ें बाहर से आए ना, वो भी यहाँ पे काफ़ी ज़बरदस्त चीज़ हो सकती है। ये देख के काफ़ी अच्छा लगा। अगर इन सब चीज़ों के अंदर ये लोग अगर कॉन्कर कर ले तो डेफिनेटली आपको Made in India वाली चीज़ें देखने को मिलेंगी। लेकिन अगर मैं फिर भी बोलूँ कि proper made in India phone या made in India computer, made in India processor देखने को मिल जाए, यार ये चीज़ आज के समय में कहूँगा थोड़ा सा इम्पॉसिबल है। देखो इम्पॉसिबल सिर्फ इसलिए क्योंकि अगर आप एक ऐसा प्रोडक्ट बना दो जो ग्राउंड अप से India में बना है, सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर, चिप्स वगैरह सबका, तो उसकी फंक्शनलिटी, यूजेबिलिटी किसी दूसरे प्रोडक्ट के कंपैरिजन में ऐसी नहीं होगी। मतलब मैं एक मोबाइल फ़ोन India में बना लूँ जिसका ऑपरेटिंग सिस्टम भी बना है, चिप्स भी बनी है India में, लेकिन बात ये रहेगी उसके अंदर जो आप ऐप्स यूज़ करते हो, जिस तरीके से आप उसे यूज़ करते हो, वो फंक्शनलिटी यहाँ पे प्रॉपर तरीके से प्रोवाइड नहीं कर पाएगा। ये एक छोटी सी दिक्कत रहेगी। तो एल्स पूरी उस पर जाने की बजाय जो बाकी चीज़ होती है ना, अगर वहां पे फोकस किया जाए तो वो एक बेटर चीज़ है। हालांकि India में चिप्स वगैरह इन सब के ऊपर काम चल रहा है, ऑलरेडी मोबाइल फ़ोन की असेंबलिंग मैन्युफैक्चरिंग में बहुत अच्छे से काम चल रहा है और कहा जा रहा है कि शायद कुछ साल में हम चाइना को भी पीछे छोड़ देंगे और नंबर वन कंट्री बन जाएंगे, specially in smartphone manufacturing assembling. Already यहाँ पे देखा जाए तो टैबलेट्स और लैपटॉप्स के ऊपर भी काम होना शुरू हो चुका है, और तो और यहाँ पे बात की जाए तो ऑलरेडी काम शुरू हो चुका है। ऑलरेडी यहाँ पे कार्स और टू व्हीलर्स में कुछ कुछ ऐसी स्टेज पे आने वाले हैं जहाँ पे हम लोग एक्सपोर्ट भी करेंगे। ये कुछ चीज़ें यहाँ पे, तो डेफिनेटली चिप्स में मेरे को लगता है कि शायद ये चीज़ completely made in India process शायद अभी पॉसिबल नहीं हो पाए कंज्यूमर्स के लिए, रिसर्च पर्पस, डिफेंस के लिए, बाकी जगह ये चीज़ यहाँ पे संभव हो सकती है। लेकिन यहाँ पे जो दूसरी चीज़ें रहती है अगर उनके अंदर अगर हम लोग आगे आ जाए वो बहुत है। इवन बात की जाए तो processor के साथ ही आने वाले समय में बैटरीज का भी काफ़ी ज़्यादा बोलबाला होने वाला है और India में अगर बैटरी के सेल मैन्युफैक्चरिंग, बैटरी के प्लांट्स भी बनने लगे, वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी बात होगी। ये कुछ चीज़ अगर होने लगे ना, मैं बोल रहा हूँ बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ होगी यहाँ पे। ऑब्वियसली यहाँ पे काफ़ी सारी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी आएगी, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा और बहुत ही ज़्यादा यहाँ पे बेनिफिट होगा। देखते हैं आने वाले फ्यूचर में किस तरीके से चीज़ें होती है। लेकिन अगर कोई भी अगर processor रिलेटेड कुछ भी अगर इन्फो आता है कि India में क्या डेवलपमेंट हो रहा है, तो उसके बारे में यहाँ पे आपको वीडियो देखने को मिलेगा और उस वीडियोस को मिस नहीं करना चाहते हो लाइक कर सकते हो, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हो। Thank you आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.